हे गाइस, वीडियो को शुरुआत करने से पहले एक छोटा सा मैसेज है। गिव अवे विनर्स के नाम मैंने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया हमारे इंस्टाग्राम पेज के अंदर और हमारे टेलीग्राम चैनल के अंदर, तो जाके आप डेफिनेटली चेकआउट कीजिए। वीडियो के नीचे आपको जो इन प्लेटफॉर्म्स की लिंक मिल जाएगी। हे गाइस, वेलकम बैक। कैसे हो आप सब लोग? तो भाई आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो है तीन लाइव यूएस स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करके दिखाने वाला हूँ, जो मुझे लगता है कि आगे जाके फ्यूचर में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और ये अच्छे रेट पर मिल रहा है ऐसा मैं नहीं कहूँगा, पर यहाँ पर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो और थोड़ा अगर नीचे आते हैं अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो ये मल्टी बैगर साबित हो सकते हैं। ऐसा क्यों, ऐसा मुझे लगता है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आगे बताऊंगा। एंड गाइज वीडियो के अंदर बने रहिए, बिकॉज इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो है Tesla के फ्री शेयर्स देने वाला हूँ। अब वो कैसे, वीडियो को लास्ट तक देखती है आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब गाइस देखो, हम लोग बात करते हैं आज की इस वीडियो के बारे में। अब काफी लोग कहेंगे कि यार क्यों इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर आप फोकस छोड़ के यूएस स्टॉक मार्केट के अंदर क्यों आप भाग रहे हो। अब सभी लोग कह रहे हैं कि यार इंडियन स्टॉक मार्केट इतना भाग रहा है, आगे जाके जो यूएस स्टॉक मार्केट को भी ये आउट परफॉर्म कर सकता है। तो यार डेफिनेटली मुझे लगता है कि इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर अभी उतनी काबिलियत है, काफी सारे डीमैट अकाउंट ओपन होने वाले, काफी सारा पैसा इंडियन मार्केट के अंदर आने वाला है और फ्यूचर में काफी सारे इंटरनेट कंपनी जो इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्ट होने वाली है। बट गाइस देखो, मुझे ऐसा ऑनेस्टली नहीं लगता कि आगे अगली जो गूगल है, अगली जो फेसबुक है, जो कंपनीज है, जो फ्यूचर टेक्नोलॉजीज के ऊपर काम कर रही है, जो कि इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर लिस्टेड नहीं है। ये मैं ऑनेस्टली बात कर रहा हूँ। दूसरा और एक रीजन है मैं क्यों ये स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, इसका और एक रीजन है कि मैं जो मेरे पैसों को डाइवर्सिफाई कर रहा हूँ। इसका मैं इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर मेरे काफ़ी सारे पैसे लगे हुए, तो इसे डाइवर्सिफाई करने के लिए मैं जो अभी यूएस स्टॉक मार्केट के अंदर भी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर चुका हूँ। अब गाइस देखो, मैंने जस्ट रिसेंटली कहा कि यार मुझे नहीं लगता कि फ्यूचर की टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करने वाली जो कंपनीज है जो कि इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर लिस्टेड नहीं है। सो गाइस देखो, फ्यूचर टेक्नोलॉजी, इसका मतलब क्या है, मेटावर्स। मेटावर्स एक फ्यूचर टेक्नोलॉजी है जिसके ऊपर काम कर रहे हैं फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज, एनवीडिया जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज मेटावर्स के ऊपर काम कर रही है, जहां पर ये जो है वर्चुअल रियलिटी और फिजिकल वर्ल्ड को एक साथ लाके एक अलग सा वर्ल्ड क्रिएट करने वाले, जो कि नेक्स्ट सोशल मीडिया हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है। सो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, ब्लॉकचेन के ऊपर काम कर रहे हैं, ऑटोमेशन के ऊपर काम कर रहे हैं, वेब थ्री पॉइंट जैसे मैंने आपको बताया, ऐसे बहुत सारे क्रिप्टो करेंसी के ऊपर बेस्ड बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन बनाए जा रहे हैं, ऐसे बहुत सारे कंपनी जिसके ऊपर काम कर रही है। सो यार मुझे लगता है कि यार ये जो सारे स्टॉक्स है, जो सारे कंपनीज है यूएस के अंदर लिस्टेड है और ये अर्ली स्टेजेस के अंदर है, यहाँ पर ये फ्यूचर की बात कर रही है कंपनी, अगर ये इनका प्रोडक्ट अगर सक्सेसफुल हो जाता है, जो कि मुझे लगता है होने वाला है, तो हम लोग काफी अच्छा रिटर्न बना सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो मैं यूएस स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट कर रहा हूँ, बिकॉज हम लोग हमेशा बात करते हैं कि अगर मैं यार नाइन्टीज़ में मैंने जो गूगल के अंदर इन्वेस्ट किया होता है, मैंने ट्वेंटीज़ के अंदर फेसबुक के अंदर इन्वेस्ट किया होता, एप्पल के अंदर इन्वेस्ट किया तो मैं करोड़पति हो जाता, मैं कितने पैसे बना लेता।
बट गाइस फिर आज हम लोग अगर बात करते हैं अगर अगला गूगल कौन सा होने वाला है, अगला एप्पल कौन सा होने वाला है, तो यार ये सारी कंपनी आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा जो मुझे लगता है आगे जाके इसके ऊपर काम करने वाले हैं। तो यार आपको कुछ ना कुछ नॉलेज डेफिनेटली मिलेगा। एंड गाइस मैं आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में बता दूं, इन्वेस्टमेंट करने से पहले मैं एक फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। तो गाइस जो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जो मेरा रिसर्च है, मेरा ओपिनियन है, इसे आप जो ऑब्वियसली अपने दिमाग में रख सकते हो, आप जो सीखने के लिए इसे यूज कर सकते हो, बट अपना खुद का रिसर्च डेफिनेटली करना इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ठीक है। तो गाइस वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहली कंपनी की बात करते हैं जो कि मुझे लगता है आगे जाके काफी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। इस कंपनी का नाम है यूआई पाथ। अब ये कंपनी करती क्या है गाइस, ये कंपनी बनाती है रोबोट्स। ऑटोमेशन चीज इंडस्ट्री के अंदर ये काफी अच्छा काम कर रही है। बेसिकली रोबोट्स किस टाइप के रोबोट्स बनाती है, इंडस्ट्री के अंदर जो मैनुअल वर्क होता है, जो लेबर्स काम करते हैं, तो जो कि रिपीटेटिव टास्क होता है, जहां पर आपको जो ज्यादा, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता, बस यहाँ से सामान उठाना है, वहां पर डालना है, तो इन सारे चीजों को, इन लेबर्स को, इन लोगों को रिप्लेस करने के लिए जो कंपनी रोबोट्स बना रही है। एंड गाइस ये फैक्ट्री के अंदर लेबर्स को रिप्लेस करने के लिए बस, अ, रोबोट्स नहीं बना रही है, जो ऑफिस वर्क के अंदर जो मैनुअल टास्क होते हैं, जो कि एक रोबोट आसानी से कर सकता है आगे जाके एक एल्गोरिदम के साथ, एक प्रोग्रामिंग के साथ, उन्हें भी ये रिप्लेस करने के लिए रोबोट्स बना रही है। काफी सारे रोबोट्स ऑलरेडी इन्होंने बनाई है और फ्यूचर में इन्होंने जो काफी अच्छे प्रोजेक्ट मिलने वाले हैं ऐसा मुझे लगता है, बिकॉज ऑलरेडी इनको जो काफी सारे कंपनीज से ऑर्डर आ रहे हैं और मुझे लगता है ये जो इंडस्ट्री आगे जाके काफी बढ़ने वाली है। तो ये काफी इंटरेस्टिंग एरिया है, काफी इंटरेस्टिंग सेक्टर है जिसके अंदर मुझे लगता है फ्यूचर में काफी स्कोप है। अब गाइस देखो यूआई पाथ ये जो कंपनी है लिस्ट हुई थी 67 डॉलर के आसपास अप्रोक्सीमेटली, उसके बाद इसने एक हाई बनाया 72 डॉलर का, उसके बाद एक कंटिन्यू लगातार नीचे गिर रही है। तो मुझे लगता है इसका वैल्यूएशन थोड़ा सस्ता हो चुका है, जहां पर हम लोग इसे कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर आप देखो तो आज ये लिस्ट कर रहा है 43 पॉइंट समथिंग डॉलर के आसपास, तो यहाँ पर हम लोग आज इसे जो कंसिडर कर सकते हैं। तो गाइस चलो यहाँ पर मैं जो अभी आपको इन्वेस्टमेंट करके दिखाता हूँ यूआई पाथ के अंदर, यहाँ पर मैंने जो IND Money को एप्लीकेशन को ओपन किया है, जिसके थ्रू मैं इसे यूज करता हूँ एक्चुअली यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए। IND Money के बारे में आपको जो बताऊंगा, तो यहाँ पर बस आप देख लो यूएस स्टॉक के अंदर आप चले जाओ और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पोर्टफोलियो के अंदर काफी सारे स्टॉक्स है, एनवीडिया, फेसबुक, एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, उसके बाद जो Tesla, क्लाउडफ्लेयर, ऐसे बहुत सारे अलग अलग कंपनी, स्पॉटिफाई कंपनी है। यूआई पाथ आ चुका है। यहाँ पर आप देख लो 43.96 डॉलर्स। तो इसमें आपको जो इन्वेस्टमेंट करना है, आप जो कितने चाहे पैसे आप जो इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, एंड हंड्रेड डॉलर में इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ इसके अंदर। तो यहाँ पर मुझे जो टू पॉइंट समथिंग शेयर्स मिलेंगे। अब यहाँ पर आप जो फ्रैक्शंस के अंदर भी शेयर परचेस कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको एक शेयर परचेस करना है, कम से कम आप जो पॉइंट्स के अंदर भी शेयर्स को परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो सक्सेसफुल हो चुका है ट्रांजैक्शन और मैंने जो यूआई पाथ को परचेस कर लिया है।
ठीक है। सो गाइस अगली दो कंपनीज के बारे में बात करने से पहले मैं आपको जो IND Money application के बारे में थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, बिकॉज आप में से काफी लोग अभी इंटरेस्टेड होंगे कैसे आपको जो यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है। सो बेसिकली IND Money आपको जो हेल्प करता है यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अब गाइस देखो, आप डेली आप थोड़ा ऑब्जर्व करो, आप जो कितने सारे ऐसे प्रोडक्ट यूज करते हो, आप नेटफ्लिक्स में काफ़ी सारी मूवीज वगैरह प्रोग्राम्स देखते हो, आप जो अमेजोन से काफ़ी सारे डेली प्रोडक्ट परचेस करते हो, आप जो एप्पल के फ़ोन यूज़ करते हो, एप्पल के प्रोडक्ट्स यूज़ करते हो डेली, तो यहाँ पर ये कंपनीज आपको प्रोडक्ट बेच के, आपको सर्विसेज बेच के कितना पैसा बना रही है। तो अगर आप सोचो ये कंपनीज कितनी बड़ी हो चुकी है ऑलरेडी, कितना प्रॉफिट बना रही है, तो अगर आप इनमें इन्वेस्ट करके आप जो इनके प्रॉफिट के अगर आप भागीदार हो सकते तो कैसा हो जाता। तो यस डेफिनेटली यही आपको जो IND Money आपको प्रोवाइड करता है, आप जो यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो IND Money को यूज करके, ठीक है। और यहाँ पर आपको और बेनिफिट क्या है, बेसिकली आप जो यूएस स्टॉक के अंदर आप जो फ्रैक्शनल शेयर भी परचेस कर सकते हो। यहाँ पर आप जो वर्थ रुपीज वन डॉलर का भी आप शेयर परचेस कर सकते हो, चाहे वो शेयर कितना भी बड़ा हो, यहाँ पर आप जो पॉइंट के अंदर भी शेयर्स को परचेस कर सकते हो, ठीक है। एंड गाइज यहाँ पर IND Money की खास बात क्या है कि मैं इसे जो है लॉन्ग टर्म से यूज कर रहा हूँ। आपने मेरे पिछले वीडियोस भी देखे होंगे मेरे अलग चैनल के ऊपर, जिसके ऊपर मैंने आपको दिखाया कि मैंने IND Money use किया है, ठीक है। अब मैं IND Money क्यों यूज करता हूँ, बिकॉज यहाँ पर आपको जो US account opening charges zero है, यहाँ पर मेंटेनेंस चार्जेस जीरो है, यहाँ पर आपको जो ब्रोकरेज चार्जेस नहीं लगते, बिकॉज जैसे आप जो Tesla के शेयर परचेस करोगे या फिर किसी शेयर्स को बेचोगे तो यहाँ पर आपको जो कोई भी ब्रोकरेज चार्जेस नहीं लगता, और यहाँ पर आपको जो एक अच्छा एक्सचेंज रेट भी मिलता है, बिकॉज आप जो है रुपीस के अंदर जैसे डिपॉजिट करते हो तो यहाँ पर आपको रुपीस के अगेंस्ट जो डॉलर का रेट मिलता है वो भी काफी आपको अच्छा मिलता है, ठीक है। तो ये सारे आपको जो बेनिफिट मिल जाते हैं और इतना आसान बना दिया, बिकॉज पहले देखो आपको जो है यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना इतना कमीशन, इतने चार्जेस होते थे, बट अभी इसको जो बहुत ही आसान करके रख दिया IND Money application ने। सो गाइस डेफिनेटली आप जो इसे यूएस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए कंसिडर कर सकते हो। अब गाइस देखो, मैं आपको जैसे कहा था कि यार Tesla की मैं फ्री शेयर्स आपको देने वाला हूँ, तो यार वीडियो के नीचे मैंने आपको जो IND Money application के लिंक दिए, उस लिंक से अगर आप जो IND Money application को डाउनलोड करके अपना अकाउंट बनाते हो तो आपको जो ऑटोमेटिकली Tesla के जो है फ्री शेयर्स मिल जाएंगे। एंड आप जो डायरेक्टली प्ले स्टोर से या फिर ऐप स्टोर से भी डायरेक्टली उनका एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। बस आपको जो कूपन के अंदर, कूपन कोड के अंदर आपको जो है DETESLA आपको जो है कूपन कोड डालना है, यहाँ पर आपको दिख रहा है, यानी कि जो है Dropout Engineer Tesla, इसका जो है शॉर्ट फॉर्म है DETESLA, इसे आप डालोगे तो आपको तभी भी जो है Tesla के फ्री शेयर्स मिल जाएंगे। तो वीडियो के नीचे आपको लिंक दे दिए, जाके आप जो डेफिनेटली चेकआउट कीजिए। सो गाइज हम लोग बात करते हैं हमारे सेकंड शेयर की, जिसके अंदर मैं अभी जो इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ, इसका नाम है Meta platforms. Yes guys, recently इसका चेंज हुआ है नाम, इसका नाम पहले था फेसबुक। यस गाइस, मैं बात कर रहा हूँ फेसबुक कंपनी की। अब गाइस मैंने जो फेसबुक को क्यों चुना है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्या मैं इसे इनका जो फेसबुक का प्लेटफॉर्म है इसके लिए इन्हें चुना है? नहीं। क्या मैं इन, इनको जो है इंस्टाग्राम के लिए मैंने इन्हें चुना है? बिल्कुल भी नहीं। क्या मैंने इन्हें व्हाट्सएप के लिए चुना है? नहीं। इनके जो भी अलग प्रोडक्ट्स है ये तो ऑब्वियसली है, इनसे यहाँ पर इनका जो काफ़ी अच्छा बिजनेस हो रहा है, इंस्टाग्राम से इनका रेवेन्यू काफ़ी बढ़ रहा है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इनको इंस्टाग्राम से भी आ रहा है। बट मैं इनके लिए इनके अंदर फेसबुक के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ, मेटा, मेटा के अंदर बेसिकली मैं इन सारी चीज़ों के लिए इनके अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ। इन्हें जो है नई चीज़ जो अनाउंस की है, जो फ्यूचर टेक्नोलॉजी इन्होंने जो अनाउंस की जिसका नाम है मेटावर्स। अब गाइस देखो मेटावर्स बेसिकली है क्या? मेटावर्स है वेब 3.0, ये जो इंटरनेट की दुनिया ही चेंज करने वाले। यहाँ पर ये बेसिकली आपको जो एक अलग वर्ल्ड के अंदर ले, लेके जाने वाले, एक नया सोशल मीडिया तैयार करने वाले एंड जिसके अंदर मुझे लगता है फेसबुक के पास एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है, बिकॉज उसके बाद एक इंस्टाग्राम का बड़ा सा यूजर यूजर बेस है, फेसबुक का एक बड़ा, बड़ा सा यूजर बेस है जिसको जो ये कन्वर्ट कर सकते हैं आगे जाके। अब गाइस बेसिकली मेटावर्स मतलब क्या है, यहाँ पर एक वर्चुअल दुनिया बनाएंगे, एक वर्चुअल दुनिया को एक फिजिकल दुनिया के साथ कनेक्ट करके एक मिलता जुलता जो है मिक्सचर सा एक एक्सपीरियंस देंगे। बेसिकली आप देखो, आप वीडियो कॉल आज करते हो, आप वीडियो कॉल अपने फ्रेंड को करते हो, आप जो मोबाइल से वीडियो कॉल करते हो अपने अपने घर बैठ के, बट आगे जाके एक कन्वर्ट होने वाला है। आप जो अपने रूम के अंदर आप जो अपने फ्रेंड को कॉल लगाओगे, एक चश्मा पहनोगे, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख लो ये वीआर बॉक्स है मेरे पास है, इसे आप अगर आप पहनोगे तो आप जो अलग से एक एनिमेटेड दुनिया के अंदर चले जाओगे, जहाँ पर आपको जो एनिमेशन दुनिया, जहाँ पर आप जो घूम सकते हो, फिर सकते हो, आप जो चीज़ों को देख सकते हो इस ग्लासेस को यूज कर कर। अभी जो काफी बड़ा है, इतना बड़ा है आपका सिर दुखने लगता है, आपकी जो ग्लासेस की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है। बट आगे जाके जो ये टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस होने वाले है। यहाँ पर आप बस ये, इसे जो एक बहुत ही छोटे से ग्लास के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा, जिस ग्लास को आप पहनोगे तो आपके सामने आपका फ्रेंड आपको जो बैठा हुआ दिखाई देगा। आपके रूम के अंदर आप जो अपने फ्रेंड से बात कर पाओगे, आप समझ रहे हो मैं क्या बात कर रहा हूँ, अपने रूम के अंदर आप जो वीडियो कॉल करोगे तो आपके सामने आपका फ्रेंड आपके रूम के अंदर दिखेगा और उसके रूम के अंदर आप दिखोगे। तो यार फ्यूचर टेक्नोलॉजी, आप जो दूसरी दुनिया के अंदर जा सकते हो, आप चश्मा पहनोगे, आप दूसरी दुनिया के अंदर जाओगे जहां पर आप चल सकते हो, फिर सकते हो, घूम सकते हो और क्या कुछ नहीं कर सकते हो। बहुत ही अलग दुनिया बना रहे हैं और जो मुझे लगता है कि यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा एक, एक बूम आने वाला है, एक बहुत ही फ्यूचर है बेसिकली अगले पाँच से दस साल के अंदर। और यहाँ पर इस मेटावर्स को जो बस फेसबुक ने अनाउंस नहीं किया है, इसे जो है माइक्रोसॉफ्ट ने अनाउंस किया, एनवीडिया ने अनाउंस किया और ऐसे बहुत सारी कंपनियां जिसके अंदर आने के लिए अभी उत्सुक है। तो may be because of that आगे जाके काफी बड़ी बन सकती है, ऐसा मुझे लगता है। सो एनीवेज गाइस, यहाँ पर मैं जो फेसबुक के अंदर इन्वेस्टमेंट करता हूँ, यहाँ पर आप देख लो ये स्टॉक फेसबुक, अभी यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो 330 डॉलर के आसपास अभी मिल रहा है, बट यहाँ पर अगर आप इसका हाई देखो तो ये जो तीन सौ अस्सी, थ्री एटी फाइव डॉलर्स के आसपास जाके आ चुका है। तो यार ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको जो है ये बारह तेरह परसेंट नीचे मिल रहा है, आपको जो डिस्काउंटेड रेट पे मिल रहा है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कंसिडर कर देना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने जो है हंड्रेड डॉलर वर्थ रुपीज़ के शेयर जो है परचेस कर लिए, बहुत ही इंस्टेंट हो जाता है। तो गाइस अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कंपनी की, जो कि लास्ट कंपनी है, बट बहुत इंटरेस्टिंग है गाइस। इसके बारे में आप प्लीज थोड़ा सा सुनिए, ये बहुत फ्यूचर टेक्नोलॉजीज के ऊपर काम कर रही है और ये बहुत ही अपना बिजनेस डाइवर्सिफाई कर रही है और मुझे काफी इंटरेस्ट आ रहा है जितना मैं इस कंपनी के बारे में जा रहा हूँ। इस कंपनी का नाम है एनवीडिया। आपने सुना होगा आपके लैपटॉप के ऊपर इसके स्टिकर्स हो गए, एनवीडिया ग्राफिक्स कार्ड। ये बेसिकली जीपीयू के अंदर काम करती है, ये सेमीकंडक्टर्स बनाती है, ये ऑटोमेशन के ऊपर काम कर रही है, ये जो है बहुत सारे अलग अलग फील्ड के ऊपर काम कर रही है। हम लोग बात करेंगे। सी गाइस, ये बेसिकली इनका जो मेन बिजनेस क्या है, ये जो है गेमिंग के लिए जीपीयू बनाती है। ग्राफिक्स कार्ड आपने देखा होगा, आपके जो कंप्यूटर्स के अंदर, लैपटॉप के अंदर जो ग्राफिक्स कार्ड होता है मेनली जो है एनवीडिया का ही होता है। बिकॉज देखो हाई एंड जो गेम्स आ रहे हैं, जो बड़े बड़े गेम्स आते हैं जिसके लिए जो है हाई एंड ग्राफिक्स कार्ड चाहिए होता है, तो ये जो एनवीडिया बनाता है। इसका जो बहुत बड़ा मार्केट शेयर इनके पास है जीपीयू का। बट गाइस देखो ये गेमिंग इंडस्ट्री आपने देखा होगा लास्ट एक साल से कितनी बड़ी बन चुकी है। पबजी से गेम आ रहे हैं, पबजी खेल के यूट्यूब के अंदर लाइव स्ट्रीम करके कितने करोड़पति बन चुके हैं आपने देखा होगा। बड़े बड़े कॉन्टेस्ट हो रहे गेमिंग के। और मतलब एक गेमर किसने सोचा होगा यार, कुछ साल पहले अगर किसने सोचा होगा कि यार गेमिंग खेल के जो अपना कोई बच्चा अपना करियर बना सकता है, बट ये करियर बन चुका है। बट क्या मैं बस गेमिंग के नजरिए से आगे जाके ऑब्वियसली गेमिंग बढ़ने वाली है, तो क्या मैं बस उसी नजरिए से जो है एनवीडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ बिकॉज आगे जाके ग्राफिक्स कार्ड की डिमांड बढ़ेगी, वैसा नहीं। एनवीडिया जो है गेमिंग के साथ साथ बहुत ऐसे अलग अलग सेक्टर्स के अंदर इंटरेस्टेड है, बहुत अलग अलग सेक्टर्स के अंदर अभी एंट्री ले रहा है जो कि बहुत ही फ्यूचरिस्टिक है। जैसे कि एनवीडिया ने अभी रिसेंटली ओमनीवर्स अनाउंस किया जो कि मेटावर्स ही है। ओमनीवर्स बेसिकली एक टूल है उनका शायद से, जहां पर आप जो है थ्री डी चीजें बना सकते हो और एक अलग वर्ल्ड बना सकते हो, वर्चुअल चीजें बना सकते हो। बेसिकली उनका वीडियो भी आउट हो चुका है, जाकर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर ये जो ओमनीवर्स यानी कि जो मेटावर्स के साथ भी एक काम कर रही है, वर्चुअल रियलिटी के ऊपर भी एक काम कर रहे हैं, एंड उसके साथ साथ ये जो है ऑटोमेशन के ऊपर भी काम कर रहे हैं। यानी कि जो है आपने देखा होगा Tesla का जो ऑटोनॉमस ड्राइविंग है, ऑटोमेटिक ड्राइविंग जो कार चलती है, तो वो जो टेक्नोलॉजी इसके अंदर भी जो एनवीडिया काम कर रहा है और ये जो एंड टू एंड पूरा सॉल्यूशन दे रहे हैं अलग अलग कंपनीज के साथ। बिकॉज अभी देखो Tesla के साथ कंपीट करने के लिए बाकी कार कंपनियां भी जो है अपने अंदर जो ऑटोनॉमस फीचर ला रही है, ऑटोमेटिक कार जो ड्राइव होती है उसका भी फीचर लाने की कोशिश करे। तो बहुत सारे ऐसे जो कलर कंपनीज है वोल्वो वगैरह, ये सारे कंपनीज जो है एनवीडिया के पास आ रहे हैं इस टेक्नोलॉजी को लेने के लिए। सो आगे जाके मुझे लगता है इस सेक्टर के अंदर भी जो है एनवीडिया काफी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो इसके अंदर भी ये काम कर रहा है, तो ओमनीवर्स के अंदर भी काम कर रहा है, एआई के अंदर भी काम कर रहा है, गेमिंग के अंदर काम कर रहा है, एंड मोबाइल मोबाइल के अंदर जो प्रोसेसर लगते हैं, जो चिप्स लगते हैं, उसके अंदर भी ये काम कर रहा है। तो यार मुझे लगता है आगे जाके काफी अच्छा ही परफॉर्म कर सकता है। तो ये बाइज हो सकता है। तो यार डेफिनेटली आप भी इस कंपनी को कंसिडर कर सकते हो। काफी इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर एक काम कर रही है, फ्यूचर टेक्नोलॉजी के ऊपर एक काम कर रही है, अलग अलग सेक्टर के अंदर एक काम कर रही है, जो कि मुझे लगता है आगे जाके काफी इसका डिमांड बढ़ने वाला है। तो ये काफी अच्छी मल्टी बैगर कंपनी बन सकती है। बट गाइस एक वार्निंग है, काफी लोग ऐसे बात कर रहे हैं कि ये जो इसका कंपनी का वैल्यूएशन काफी बढ़ चुका है, जो कि मुझे भी लगता है। बिकॉज गाइस देखो यहाँ पर आप मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ, मैंने जो इस कंपनी को जो है 190 डॉलर के आसपास परचेस किया था। कुछ क्वांटिटी मैंने परचेस की थी 190 डॉलर के आसपास जब ये कंपनी थी कुछ महीनों पहले, और ये कंपनी जो है उसके बाद जो ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है, 292 डॉलर के आसपास अभी यहाँ पर ये जो ट्रेड कर रही है।
तो डेफिनेटली मुझे लगता है थोड़ा सा इसका वैल्यूएशन बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। सो यार ये थोड़ा सा कॉस्टली अभी मिल रही है, बट यार डेफिनेटली ये जो 330 डॉलर के आसपास जाके आई है, तो 330 डॉलर का इसका एक नया हाई इन्होंने बनाया है। तो वहाँ से अगर देखो तो 10% यहाँ पर आपको जो सस्ते में मिल रही है। तो डेफिनेटली आप जो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी डेफिनेटली अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, तो, तो एवरेज हो सकता है। अगर आप थोड़ा और स्टॉक अगर ये नीचे गिरता है तो आप जो इसका जो है एवरेजिंग कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है। तो चलिए गाइस यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ इसी, इसे भी परचेस करके एनवीडिया। अभी यहाँ पर आप देख लो टू नाइन्टी टू डॉलर्स के आसपास अप्रोक्सीमेटली ट्रेड कर रहा है। सो यहाँ पर मैं इसके भी जो hundred dollar worth rupees share purchase कर रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया कि यार मैंने जो 190 का जब ये था 190 डॉलर का तब मैंने परचेस किए थे, थोड़े पास क्वांटिटी मेरे पास ऑलरेडी है। तो मैं अभी जो वर्थ रुपीज़ हंड्रेड डॉलर के भी इसके जो शेयर्स परचेस कर रहा हूँ जो कि फ्रैक्शंस में आएंगे। डन, तो ये हो चुका है। तो चलिए गाइज I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एंड जाते जाते मैं आपको बता देना चाहता हूँ INDmoney application को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा जिसे आप डाउनलोड करोगे तो आपको जो फ्री Tesla शेयर्स मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको जो कूपन कोड भी मैंने दी दिया है, ठीक है। सो चलिए गाइज आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए हैश Dropout Engineer.